अगर आपको मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजे और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजे इससे मेरे आने वाली हर नई रेसिपीस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुचेंगे असलाम अलेकुम आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन कोफता करी तो यह मैंने चिकन का कीमा लिया है हाफ केजी कीमा है अगर आपका चिकन का कीमा नहीं है तो आप जार में डालकर उसको ग्राइंड कर लीजिए वन टेस्पून अधक लसन का पेस्ट दालेंगे इसमें और वन टेस्पून हरी मीचो का पेस्ट दालेंगे कीमा हमारा ड्राइ होना चाहिए पानी वाला नहीं होना चाहिए और यह मैंने एक मेडियम साइस की प्यास को चौपर में डालकर बारिक चौप कर लिया है आपकी प्यास बारिक होनी चाहिए आप चाहे तो प्यास का पेस्ट भी ले सकते हैं बट वो जादा पानी छोड़ीगी इसने मैंने चॉप करके लिया है मसालों में मैंने 1 टीस्पून सॉल्ट, 1 टीस्पून धनिया, 1 टीस्पून जीरा, 1 टीस्पून गरम मसाला, 1 टीस्पून लाल मिर्चे ली है और half teaspoon कुटी में मिर्चे half teaspoon हल्दी ली है salt आप अपने taste के according दालिए यह मैंने basin लिया है one tablespoon अगर आपके पस चना है तो उसको थोड़ा सा भूनकर आप पीस लीजिए उसको भी डाल सकते हैं इससे हमारे कुफतों में अच्छी से binding हो जाएंगी तो मिक्स कर लेंगे हम मसालों को कीमे में तो मसालों को मैंने मिक्स कर लिया है अब हातों को ऑईल से ग्रीस कर लीजिए और छोटे-छोटे हिस्ते ले लीजिए और गोल करके उसके कुफते बना लीजिए आपको जैसा साइस चाहिए छोटा या बड़ा बना सकते हैं बट कोफते ज्यादा बड़े नहीं होते हैं मीडियम साइस की होते हैं तो यह देखिए इस तरीके से राउंड कर लिजिए कोफता हमारा बनकर रेडि है सेकंड वाला भी इसी तरीके से हम बना लेते हैं बहुत से लोग सोचते हैं कि कोफते बनाना बहुत मुश्किल काम है हार होता है बट नहीं कोफते बनाना बिल्कुल एजी होता है बहुत यह आसान होता है बलके सबसे आसान कोफते बनाना ही है तो यह देखिये, सेकेंड वाला भी हमारा बनकर ready है इसी तरीके से हम सारे कौफतों को बना कर ready कर लेंगे तो सारे कौफते मैंने बना लिये हैं, अब मैं इसको fry करने वाली हूँ तो तेल मैंने गरम कर लिया है लो फ्लेम पर गरम किया था मैंने जाधा गरम नहीं करना है आपको अगर तेल जाधा गरम हो जाएगा तो यह उपर से कलर आ जाएगा और अंदर से कोफते आपके कच्छे रह जाएगे तो medium to high flame रखिए और इसको fry कर लीजिए चिकन के कोफते हैं इनको पकने के लिए time नहीं लगता है यह जल्दी पक जाएंगे तो medium to high flame पर हमने इसको पकाया है एक साइट से देखिए अच्छा सा कलर आ चुका है इसकी साइट को चेंज कर लेंगे हम और दूसरी साइट पर भी इसी तरीकी का कलर आनी तक पका लेंगे आप चाहें तो इसको स्टीम कर लीजिए इस्टीमर में आप इसको स्टीम करके भी करी में डाल सकते हैं बट मैं फ्राय करके डाल रही हूँ फ्राय करके डालने से टेस्ट और जादा बर जाएगा कौफतों का तो कौफते हमारे फ्राय हो चुके हैं, इनको निकाल लेंगे तो अब हम करी बना लेते हैं करी बनाने के लिए मैंने दो बड़े चमश तेल लिये है तेल हमारा गरम हो चुका है, उसमें खड़े मसाले डालेंगे, दो छोटे तेस पत्ते, एक बड़ी इलाइची, तीन हरी इलाइची, एक डाल चिनी का तुकड़ा, चार लॉंग और बारा से पंदरा काली मिट्चे डालेंगे, ये मैंने दो मीडियम साइस की प्याज ली है, इनको डाल देंगे इसमें, और प्याज को हमें गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राइ कर लेना है, तो गोल्डन ब्राउन हो चुकी है, प्याज हमारी, आप चाहें तो प्याज का पेस्ट भी ले सकते हैं, वन टीस्पून अधग लसन दालेंगे, हाफ टीस्पून ग्रीन ची तो हम भून लेंगे ताकि इसकी रोई स्मेल खतम हो जाए, तो अधरक लेसन का पेस्ट हमारा अच्छी तरह से भून चुका है, यह मैंने एक बड़े साइस का टमाटर लिया था, उसका मैंने प्यूरी बना लिया है, उसको डाल देंगे और इसको भी अच्छी तरह से हमको भून लेना है, तो तेल हमारा उपर आ चुका है, टमाटर का पेस्ट भून चुका, मसाले डाल देंगे, नमक निया है, वन टीस्पून यह हाफ टीस्पून कसूरी मेती, वन टीस्पून गरम मसाला, वन टीस्पून जीरा, वन टीस्पून धनिया, हाफ टीस्पून हल्दी और वन टेबल स्पून मैंने कश्मीरी मीड़ी ली है इससे कलर अच्छा आएगा हमारी करी का इसमें मैं थोड़ा सा पानी डारी हूँ ताकि मसाले हमारे जलेना और मसालो को भी हमें अच्छी तरह से भून लेना है ताकि इसका कच्चापन खतम हो जाए तो मसाले हमारे भून चुके हैं इसमें हम दही डाल देंगे आधा कप मैंने दही लिया है दही को डालने से पहले आप अच्छी तरह से फेंट लीजिए वरना वो दाने दाने हो जाते हैं करी में जाने के बाद तो उससे टेक्स्चर खराब हो जाता है हमारी करी का तो दही डालने के बाद हमने अच्छी तरह से भूना था मसाला हमारा रेडी है भूनके इसमें मैं देड़ ग्लास पानी डाल दूंगी आपको जितनी ठीक चाहिए या जितना पतला चाहिए करी उतना पानी अट कीजिए उसमें तो देड़ ग्लास मेंने पानी डाला है उबाला चुका है इसमें हरा धनिया डाल देंगे इसको थोड़ा मिक्स कर लेंगे हरे धनिये को और लो फ्लेम पर कवर करके इसको हम 10 मिट के लिए पकने देंगे तो 10 मिट हो चुके हैं हमारी करी को पकते हुए अब हमने जो कोफटों को हमारे फ्राइ किये थे उसको हम इसमें डाल देंगे बहुत से लोगों के शिकायत होती है कि कोफटे हमारे टूट जाते हैं बट ऐसा कुछ नहीं है अगर आप मेरे तरीके से बनाओगे तो बिल्कुल नहीं टूटेंगे आपके कोफटे तो हम रेस्टरेंड स्टाइल बना रहे हैं तो हमने इसमें फ्रेश क्रिम डाली है तो यह देखी है पांच मेर्ड हमने इसको पकाया था कोफटों को डालने के बाद में कवर करके तो कोफता करी हमारी बनके बिल्कुल रेडी है, इसको हम डिश आउट कर लेते हैं, यह खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है, आप इसको जरूर ट्राइ कीजेगा, तो हमारी चिकन कोफता करी बनके रेडी है, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई, तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरी रेसिपी को जरूर ट्राइ करें करें